सबसे जादा हो जाती है क्योंकि इस समय स्कैल्प में बहुत ओल जमता है ड्रैंड्रफ होने लगता है सो मैं आज आप लों के लिए लाई हूँ ऐसे कुछ शैंपू जो स्पेशली टागेट करते हैं हमारी ओईली स्कैल्प सर की तोचा तेली होती है उस पे और दूसरा हमारे ड्रै हेर यह कॉमिनेशन बहुत रेर होता और बहुत कतरनाग होता है तो आज मैं कुछ शैंपू आप लों को रिक्मेंट करूंगी जो ओली स्कैल्प और ड्रै हेर पर वर्क करेंगे यह शैंपू मैंने यूज किये हैं इनके रिजल मुझे अच्छे लगे हैं और यह कोई स्पॉंसर वीडियो नहीं अलग अलग ब्रांड से मैंने यह से कमा यह आण को यह को पाड़न Gus यह शैंपू जर्ण हैं सब्सक्राइब तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं पर टाइश एक सिर्फ लड़कां इसको चाहे कर सकते ही हैं जान नहीं हैताएं यह तो प्रूंटम के रिक्तवर कर सकते हैं तो जूओ अई आ सिर् कोई भी शैंपू तभी वग करेगा जब आप इसको यूज करोगे क्लीन करोगे स्कैल को अधर वाइस हफते में एक बार शैंपू करना या दो बार करने से और ली स्कैल्प वालों की प्रॉब्लम नहीं खतम हो सकती सो गाइस चली स्टार्ट करते हैं मेरा विदिया सुगाइ अमेजोन, नायका, नेटमेट सब जगा ये अवलेबल है ये शैंपू आपके हेया के ग्रीजीनेस को रिमूव करेगा स्टिकीनेस, ओली स्कैल्प इस सबको ये रिमूव करेगा और स्टिकी डैंडरफ को भी कम करेगा बहुत ही अच्छा शैंपू है ओली डैंडरफ के लि बहुत ही अच्छे इंक्रीडेंट इसमें मिक्स है कुछ केमिकल्स है लेकिन ये आपको ओफर में वन एच्ची रूपीस का मिल जाएगा नायका एमेजान और लोकल स्टोर सब जगा ये मिल जाएगा इवन नेटमेट में भी ये भी शैंपू आपके ओली स्कैल्प के लिए यूज कर रहा है तो आप इसकी चोटी बॉटल ले सकते हो फ्रेगनेंस थोड़ी सी स्टॉंग है लेकिन अच्छी है और ये शैंपू बहुत ही अच्छे से एक्सेस ओयल को रिमूव करता और साथ में बालों को ज्राय नहीं करता तो जिनके ज्राय है और ओली स्कैल्प है वो डेफिरिटली शैंपू को चाय कर सकते हैं बाकी ये पूरा कम्प्रीटली आयरुएदिक शैंपू नहीं है इसमें कुछ केमिकल्स हैं गाइस हिमाल्या का एंटी डैंडर्फ शैंपू विद चीच्री फाइट डैंडर्फ मेक हेयर हेल्दी तो चीच्री के साथ ये आता आप इसको यूज करोगे रेगुलर्ली अल्टरी डेस में या आपकी हेयर के स्टिकिनेस को रिमूफ कर देगा ये भी इसली अवलेबल है नायका अमेजॉन लोकल स्टोर्स में नेटमेड में सब जगा आपको मिल जाएगा इसकी सबसे स्मॉले साइज है पाउच इसके अगर आपके डान रफ है बहुत अच्छे से वग करेंगा नीम वैसे भी जो इंफेक्शन को कम करने में हेल्प करता और जो डान रफ होता वह तरीकी का इंफेक्शन ही होता है इसमें भी ये सबसे स्मॉले साइज एसके पाउच भी अवलेबल है मार्केट में लोकल स्टोर इसमें ये मिल जाएगा एफॉर्डिबल शैंपू है कुछ केमिकल्स के साथ ये आता है बिल्कुल हरबल इंक्रीटिंट से बना नहीं है लेकिन बहुत अच्छे से डान रफ को रिमूव करता है और बहुत जादा ज्राइए तो आपको इसके बाद कंडिशनर यूज करना पड़ेगा या फिर आप हेयर मास्क लगा सकते हो सेरम यूज कर सकते हो बाकी मैं रिकेमेंट करूंगी ये शैंपू उनको जिनको डान रफ की इशू है आप ट्राइ कर सकते हो अगर कोई एक शैंपू चाहते है जो आसानी से मिल जाए तो आप इसको ड्राइ दे सकते हैं ज़रूर जाओ गाईज ये है हमारा डफ का एंटी डैंडर्फ सॉल्यूशन ये शैंपू आता है मिंट के साथ बहुती कूलिंग एफिक देता है ओली डैंडर्फ के लिए मुझे के शैंपू अच्छा लगा और ये बालों को ड्राइ नहीं करता रफ नहीं करता अगर आपकी स्टिकी हेर है तो अब डेफिनेटल falling कर सकते हो बाकी बालों को रफhen नहीं अगर इन शैंपू लगा सकते हैं और आपकी हेर के के लेंट्व में लगता है और हेर की roughness को कंक्रता है बाकी ये शैंपू मुझे पसंद आया कि अपनेंस भी है स्क्रा शैंप को ब करता है इसमें कुछ केमिकल्स हैं ये कोई हबल इंक्रीडेंट से बना शैंपू नहीं है तो इनकेस अगर आपको केमिकल से प्रॉब्लम नहीं है तो आप डेफिनली इस शैंपू को च्राय दे सकते हैं और या चाहे तो इसके पाउच भी पर्चेस कर सकते पसंद आप बढ़ ये वर्क करते हैं तो भी नहीं वर्क करते हैं तो भी तागी जो और वीवर्स उनको हेल्प मिल सके सो गई सो गई चली मिलते हैं नेक्स टुडियो में तब तक के लिए